हेलो नमस्कार विद्यार्थियों, मैं योगेश जाट आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी की जो pashu parichar की तैयारी है वो एकदम शानदार चल रही है। आप सभी को पता है हमारी pashu parichar की डेली क्लास होती है, रिकॉर्डेड क्लास होती है। तो एक बार फिर से हम आपके बीच में क्लास है वो लेकर आ चुके हैं। देखो विद्यार्थियों, आप pashu parichar की तैयारी कर रहे हो, आपको पता है आपका pashu parichar का एग्जाम है वो नज़दीक आ चुका है, इस बार आपको सिलेक्शन लेना है। तो आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आ चुका हूँ। बिल्कुल आपको मैं बेसिक से पढ़ाऊंगा, जैसे आपकी राजस्थान जीके है, पशुपालन है, साइंस है, मैथ है, ये सभी एकदम बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा। अगर आपने आप अभी तक कुछ नहीं पढ़ रखा है तो ये क्लास आपके लिए रामबाण घोषित होने वाली है। बिल्कुल बेसिक से मैं आपको सभी चीज़ें सिखाऊंगा, तो क्लास को एकदम अच्छे से देखना और अंत में आप कमेंट करके बताना क्लास आपको कैसी लगती है। मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ कि अगर आप है ना क्लास को है ना सौ क्लास को आप ना सौ परसेंट एंड तक देख लेते हो ना, तो आप अंत में कमेंट करके बोलोगे कि सर जी मजा आ गया, क्योंकि क्वेश्चनों का लेवल है वो आपका इंपॉर्टेंट डाला गया है, इसलिए आपको क्लास को एकदम अच्छे तरीके से एंड तक देखना है। देखो विद्यार्थियों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लो। इस चैनल पर आपको pashu parichar की एकदम शानदार तैयारी करवाई जाएगी। आप रेगुलर क्लास देखते हो, फिर आप सब्सक्राइब नहीं करते हो, फिर बोलते हो कि सर जी क्लास नहीं आई, जीके की क्लास नहीं आई, पशुपालन की नहीं आई, साइंस की नहीं, इसलिए बोल रहा हूँ सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, इसको एक बार दबा दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ कि आपका जितना भी स्टडी स्टडी मटेरियल है उसकी कमी आपको मैं नहीं आने दूंगा, यानी एक से एक बढ़िया आपको चीजें मैं प्रोवाइड कराऊंगा। बस सब्सक्राइब आप मेरे कहने पर कर देना। और विद्यार्थियों, आपको जो पीडीएफ है ना वो आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगी। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, उसको ज्वाइन कर लेना। वहां पे आपको जीके के नोट्स, पशुपालन के नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ है, वो सब चीजें मिल जाएगी। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप pashu parichar की तैयारी करना चाहते हो और आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा ना, तो ये क्लास आपके लिए रामबाण घोषित होने वाली है, क्योंकि बिल्कुल बेसिक से मैं आपको पढ़ाऊंगा। देखो भाई, सबसे पहला क्वेश्चन देखो आपका क्या कह रहा है विद्यार्थियों, सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राजस्थान की स्थलीय सीमा कितने किलोमीटर लंबी है। मैंने बोला था ना, देखो विद्यार्थियों, अब आप ये मत बोलना कि सर जी इजी लेवल के क्वेश्चन है, इजी लेवल के क्वेश्चन नहीं है। देखो हम सीढ़ी पर चढ़ते हैं तो फर्स्ट सीढ़ी से स्टार्ट करते हैं ना, धीरे धीरे ऊपर जाते हैं ना, उसी हिसाब से हम इजी लेवल के क्वेश्चन से हम मीडियम लेवल के जाएंगे, उसके बाद हम हार्ड लेवल की ओर जाएंगे। सीधा अगर मैं हार्ड क्वेश्चन लेकर आ गया ना तो आप खुद देखोगे आपको क्लास है वो बोर लगेगी, फिर आपका पढ़ने का मन नहीं करेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़े से ईजी क्वेश्चन हल करेंगे, जिससे क्या होगा कि हमारा पढ़ाई का मन है वो भी लगेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि राजस्थान की स्थलीय सीमा कितने किलोमीटर लंबी है। एक हजार सत्तर है, आठ सौ उनहत्तर है, आठ सौ छब्बीस है या फिर उनसठ सौ बीस है। तो राजस्थान की स्थलीय सीमा बतानी है। राजस्थान की स्थलीय सीमा आपको पता है भाई टोटल कुल लंबाई कितनी है स्थलीय सीमा की राजस्थान की, तो ये आपकी हो जाएगी उनसठ सौ बीस। ऑप्शन नंबर गुरुजी आपका कौन सा राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब देखो यहाँ से चार टाइप के क्वेश्चन और बनते हैं, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा। अगर आपने ना कुछ नहीं पढ़ रखा है ना तो इस क्लास से आप बहुत कुछ सीख के जाओगे और अंत में आप खुद कमेंट करके जाओगे कि सर जी मजा आ गया। इसलिए बोल रहा हूँ सब्सक्राइब एक बार जरूर कर देना। मैं बोल रहा हूँ आपको सिलेक्शन वाली तैयारी करवाएंगे इस चैनल पर। देखो तो टोटल आपको स्थलीय सीमा पूछी जाए तो कितनी है, उनसठ सौ बीस है। अगर आपको पूछ लिया जाए कि राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा यानी किस देश के साथ लगाता है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा आपको बताया राजस्थान की कितनी है भाई, एक हजार सत्तर है। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है, एक हजार सत्तर है। और किस देश के साथ लगाता है? पाकिस्तान के साथ लगाता है, ये बात आपको पता है। और राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा कितनी है? ये आपकी अड़तालीस सौ पचास है, यानी किस राज्य के साथ अंतर्राज्यीय सीमा यानी कितने राज्यों के साथ लगाता है? तो वो आपके पांच राज्यों के साथ लगाता है। देखो भाई टोटल पूछे तो उनसठ सौ बीस बता देना, और अगर आपको अंतर्राष्ट्रीय पूछे तो एक हज़ार सत्तर बता देना, और अगर आपको अंतर्राज्यीय पूछे जाए तो अड़तालीस सौ पचास बता देना। तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन आपका ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, तीनों की इंपॉर्टेंट है। अंतर्राज्यीय भी इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय भी इंपॉर्टेंट है और टोटल भी इंपॉर्टेंट है। इनको काउंट करोगे ना, एक हज़ार सत्तर और अड़तालीस सौ पचास को काउंट करोगे ना तो उनसठ सौ बीस ही आएगा। मैंने बोला था ना बिल्कुल बेसिक से समझाऊंगा। उसके बाद देखो आठ सौ उनहत्तर आपको पता है क्या है? आठ सौ उनहत्तर आपको पता है उत्तर से पश्चिम, सॉरी पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम आपकी राजस्थान की लंबाई है। आठ सौ छब्बीस क्या है? उत्तर से दक्षिण राजस्थान की लंबाई है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद देखो विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या है कि राजस्थान के किस जिले को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है? एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है भाई, एक एक क्वेश्चन क्या इंपॉर्टेंट है। इस चैनल पे है ना, आपको अगर मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर आपको बिल्कुल जीरो लेवल से तैयारी करनी है ना तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बिल्कुल अगर आपको pashu parichar की जीरो लेवल से तैयारी करनी है तो आपको मैं इस चैनल पर एकदम बिल्कुल जीरो लेवल से तैयारी करूंगा। तो चैनल को जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है इसको दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। राजस्थान के किस जिले को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है? तो राजस्थान के उदयपुर जिले को, ध्यान रखना, उदयपुर जिले को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उदयपुर में क्या है, उदयपुर में सबसे ज्यादा झील है। उदयपुर में गुरुजी क्या है, सबसे ज्यादा यानी सर्वाधिक झीलें पाई जाती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसलिए राजस्थान के उदयपुर जिले को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। राजस्थान ही नहीं बल्कि भारत के भी आपका जो भारत का भी क्षेत्र है ना, झीलों की नगरी, यानी भारत का कौन सा शहर झीलों की नगरी नाम से जाना जाता है? राजस्थान का नहीं बल्कि भारत का भी झीलों की नगरी के नाम से कौन सा शहर प्रसिद्ध है? उदयपुर है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि गिर गाय की उत्पत्ति स्थान है, गिर गाय का उत्पत्ति स्थान कौन सा है? देखो विद्यार्थी बोला था ना पशुपालन के भी क्वेश्चन डालिए, अरे बिल्कुल डालिए, क्योंकि अगर आप pashu parichar की तैयारी करते हो ना तो ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पशुपालन, साइंस, राजस्थान जी के सबके क्वेश्चन डालिए। और राजस्थान जीके में भी, राजस्थान जीके में भी मैंने आपको यहाँ पे जैसे आपकी कल्चर है यानी कला संस्कृति है, भूगोल है और इतिहास है, इन सभी के क्वेश्चन डाले, मजा आ जाएगा क्लास में। गिर गाय का उत्पत्ति स्थान बताना है, यानी गिर गाय है उसकी उत्पत्ति कहां से हुई ये बताना है। गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, यूपी। तो गिर गाय की उत्पत्ति आपको पता है कहां से हुई? गुजरात से हुई। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। कौन सा राइट हो जाएगा? ए राइट हो जाएगा, यानी एक को लॉक कर दो। आप सभी को पता है गिर गाय अधिकतर कहां पर देखने को मिलती है? गुजरात और राजस्थान में देखने को मिलती है। और गिर गाय का आपका उत्पत्ति स्थान है वो कौन सा है? वो आपका गुजरात है भाई। ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? ए राइट हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद अगला प्रश्न क्या है, मेहरानगढ़ दुर्ग कहां पर स्थित है ये आपको बताना है। ये देख लो आपका कल्चर से इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला था ना जियोग्राफी के भी क्वेश्चन है, कल्चर के भी है और हिस्ट्री के भी है। पॉलिटिकल के क्वेश्चन मैंने नहीं डाले हैं क्योंकि पॉलिटिकल के आपके एग्जाम में भी नहीं आएंगे। विद्यार्थियों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कला संस्कृति, भूगोल, इतिहास बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा। मेहरानगढ़ दुर्ग आपको बताना है कहां पर स्थित है। मेहरानगढ़ है जोधपुर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर या फिर राजसमंद। तो मेहरानगढ़ आपका हो जाएगा जोधपुर के अंदर। मेहरानगढ़ दुर्ग या फिर आपका किला कहां पर है? जोधपुर के अंदर है। अब आपको पूछा जाए मेहरानगढ़ का अन्य नाम क्या है, तो मेहरानगढ़ का अन्य नाम क्या हो जाएगा? मयूर।
मयूर ध्वज, मयूर ध्वजगढ़ के नाम से किसे जाना जाता है? मेहरानगढ़ को जाना जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद में अगर आपको पूछ लिया जाए मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? राव जोधा ने। निर्माण पूछे तो किसने करवाया? राव जोधा ने। और अन्य नाम पूछे तो क्या बताओगे? मयूर ध्वजगढ़। और कहां पर स्थित है तो क्या बताओगे? जोधपुर के अंदर। अब इससे ज्यादा डीपली आपको कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न आपका क्या करे, भारत में दूध उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है? ये देखो भाई, ये पशुपालन से आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है कि भारत में दूध उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है? पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है। तो राजस्थान का आपका हो जाएगा स्थान कौन सा? पहला स्थान हो जाएगा। या फिर आपको क्वेश्चन को अगर घुमाया जाएगा, यानी घुमा फिरा कर पूछा जाएगा तो कैसे पूछा जाएगा कि भारत का कौन, भारत का कौन सा राज्य दूध उत्पादन की दृष्टि से भारत में प्रथम है, तो आपका राजस्थान हो जाएगा। यानी राजस्थान का दूध उत्पादन में भारत में पहला स्थान है, फर्स्ट पोजीशन पे है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न आपका क्या करें, पटवों की हवेली का निर्माण किसने करवाया था? अब देख लो भाई, ये देखो इस क्वेश्चन को ना थोड़ा सा हार्ड बनाया गया है। अब देखो सीधा आपको पूछा जाए कि पटवों की हवेली कहां पर है, पहले तो आपको ये बात ध्यान रखनी है। देखो विद्यार्थियों, सबसे पहले ना हम सेकंड सीडी पर जाते हैं तो सबसे पहले हमें फर्स्ट सीडी पे तो आना पड़ेगा ना, उसी हिसाब से अब देखो ये क्वेश्चन हमें तैयार करना है तो सबसे पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि पटवों की हवेली कहां पर स्थित है। पटवों की हवेली आपको बताना है कहां पर है। पटवों की हवेली आपको देखो विद्यार्थियों पता होनी चाहिए कहां पर है, जैसलमेर के अंदर है। कहां पर है भाई? जैसलमेर के अंदर है। ऑप्शन नंबर कौन सा राइट होगा? यहाँ पे देखो ऑप्शन नंबर जैसलमेर नहीं है, लेकिन आपको कौन सा जिला राइट हो जाएगा? जैसलमेर हो जाएगा। यानी पटवों की हवेली कहां पर स्थित है, सीधा सीधा सिंगल पर्सन बन सकता है, तो क्या हो जाएगा? जैसलमेर के अंदर है। अब पूछा है कि निर्माण किसने करवाया? निर्माण आपका करवाया था गुमान चंद ने। निर्माण किसने करवाया था? गुमान चंद ने। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पटवों की हवेली का निर्माण किसने करवाया? गुमान चंद ने। कहां पर स्थित है? जैसलमेर के अंदर है। वेरी गुड भाई। देखो विद्यार्थियों, इस चैनल पे आपको क्वेश्चन ही नहीं बल्कि क्वेश्चन के साथ साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो भी क्लियर करवाए जाएंगे, बिल्कुल बेसिक से आपको समझाया जाएगा। अब क्वेश्चन तो आपको कराने को कोई भी करवा सकता है, लेकिन साथ में देखो भाई मैं आपको बिल्कुल बेसिक से समझा रहा हूं, इसलिए बोल रहा हूं सब्सक्राइब का बटन एक बार आप जरूर दबा देना। उसके बाद देखो सीता माता वन्य जीव अभयारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये देख लो भाई, आपका जियोग्राफी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जियोग्राफी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि सीता माता वन्य जीव अभयारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है। सबसे पहले आप मुझे ये बताओ, सीता माता वन्य जीव अभयारण्य ये किसके लिए प्रसिद्ध है? अरे ये उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है। उड़न, उड़न गिलहरी। अगर आपको पूछ लिया जाए राजस्थान का कौन सा अभ्यारण्य उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है, तो आप क्या बताओगे? सीता माता अभ्यारण्य। सीता माता अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है। दो क्वेश्चन यहां से आपके तैयार हो गए। राजस्थान का कौन सा अभ्यारण्य उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है? सीता माता। सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है। यहां तक आपके दो प्रश्न क्लियर है। अब आपको क्या पूछा गया है प्रश्न में कि सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य ये राजस्थान के किस जिले में है? सिरोही में है, प्रतापगढ़ में है, उदयपुर में है, कोटा में है। तो आपका जो सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य ये आपका कौन से जिले में है? तो ये आपका हो जाएगा प्रतापगढ़ जिले में। कौन से जिले में? प्रतापगढ़ जिले के अंदर है। तो इसमें आपका क्या राइट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। और अगर आपको पूछ लिया जाए सरसरिका अभ्यारण्य ये आपका कहां पर है, तो आप क्या बताओगे? अलवर के अंदर है। और सरसरिका अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? ये हरे कबूतरों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? कबूतरों के लिए प्रसिद्ध है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद देखो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है पार्ट बी से, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है पार्ट बी से। पार्ट बी में एक आपका अलग से टॉपिक लगता है डेयरी अनुसंधान, ठीक है, डेयरी का एक अलग से टॉपिक लगता है, वहां से इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? करनाल में है, बरेली में है, पंतनगर में है, बीकानेर के अंदर है। बीकानेर आपको पता है कहां पर है? अपने राजस्थान के अंदर है, ठीक है। और पंतनगर और ये बरेली ये कहां पर हो जाएंगे? ये यूपी के अंदर हो जाएंगे। करनाल आपका कहां पर हो जाएगा? हरियाणा के अंदर हो जाएगा। अब पूछा क्या गया है कि जो आपको राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान है ना, जो आपका राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र है ना, वो कहां पर है, ये बात पूछी गई है। तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहां पर हो जाएगा? करनाल। करनाल कहां पर है? करनाल हरियाणा के अंदर है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। बोला था ना, अरे अभी तो क्या है, अभी तो गुरुजी क्लास दस मिनट की हुई है, मजा आ जाएगा क्लास में। बोला था ना एकदम अच्छे लेवल के क्वेश्चन डाले गए हैं, क्लास देखोगे ना तो मजा आ जाएगा। आप कंप्लीट क्लास देखोगे ना तो अंत में आप सौ परसेंट यही कमेंट करके जाओगे कि सर जी क्लास में मजा आ गया। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन है कि साहिवाल निम्न में से किस पशु की नस्ल है? साहिवाल है ये किस पशु की नस्ल है, ये बात आपसे पूछी गई है। जैसे गाय की है, भैंस की है, बकरी की है, भेड़ की। अब आप मुझे ये मत बोलना कि सर जी इजी लेवल का क्वेश्चन है, इजी, अरे इजी पहले आप इजी पढ़ोगे ना तो आपका फिर पढ़ने में मन लगेगा। सबसे पहले क्वेश्चन आप हार्ड देख लोगे तो आपका पढ़ने का मन कैसे लगेगा। जैसे आप आज से स्टडी स्टार्ट कर रहे हो, मान लो पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हो, अब राजस्थान जीके आप पढ़ रहे हो, आपने सबसे पहले राजस्थान जीके में कोई हार्ड टॉपिक ले लिया, फिर आप बोलोगे राजस्थान जीके में पढ़ने का मजा नहीं आ रहा है। अगर आप राजस्थान जीके का कोई ईजी टॉपिक लोगे तो आपको फिर नेक्स्ट डे भी पढ़ने का मजा आएगा। इसलिए हमें हमेशा पहले पढ़ाई स्टार्ट करने के लिए पहले इजी क्वेश्चनों को देखने पड़ेंगे। इजी क्वेश्चन को अगर हम देखेंगे तो हमारा पढ़ाई में मन लगेगा, फिर धीरे धीरे हम हार्ड क्वेश्चन देखेंगे। अब इस क्वेश्चन से भी आपका एक क्वेश्चन और भी यहाँ से क्लियर होगा। जैसे प्रश्न क्या पूछा है कि साहिवाल निम्न में से किस पशु की नस्ल है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी गाय की नस्ल है। साहिवाल किसकी है? गाय की है। अब आपको पूछे जाए गाय की किस नस्ल का दूध सबसे मीठा होता है, ये देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया है। अब यहां से ये क्वेश्चन था ना, इसके साथ प्लस में आपका एक क्वेश्चन और बन रहा है ना, क्वेश्चन क्या बन रहा है कि गाय की किस नस्ल का सबसे मीठा दूध होता है, तो किस नस्ल का सबसे मीठा दूध होता है भाई? साहिवाल नस्ल का दूध है वो सबसे मीठा होता है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे देखो ए राइट हो जाएगा, ठीक है। साहिवाल किसकी नस्ल है? गाय की, और साहिवाल का दूध क्या होता है? सबसे मीठा होता है। वेरी गुड। उसके बाद देखो प्रश्न क्या है, चौरासी खंभों की छतरी कहां पर स्थित है? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, राजस्थान जीके से जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपका यही है, इस पे स्टार लगा लो। चौरासी खंभों की छतरी आपसे पूछिए कहां पर है? कोटा में है, झालावाड़ के अंदर है, बूंदी के अंदर है, सवाईमाधोपुर के अंदर है। तो जो चौरासी खंभों की छतरी है वो आपकी कहां पर हो जाएगी? बूंदी के अंदर हो जाएगी भाई। ऑप्शन और आपका सी राइट हो जाएगा। सी को क्या कर दो, लॉक कर दो, यानी सी ऑप्शन आपका एकदम यहां से राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद देखो विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या है, इंडोनी लोकगीत गाया जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन कर लेना भाई, यहाँ पे करेक्शन कर लेना, यहाँ पे क्या नाम है, गाया जाता है, ध्यान से पढ़ना। इंडोनी लोकगीत ये गाया जाता है पति की मृत्यु पर पत्नी द्वारा, विवाह समारोह के दौरान महिलाओं के द्वारा कुएं से पानी ले लेने जाते समय, या फिर बेटे के जन्म के समय महिलाओं द्वारा। यानी इंडोनी जो लोकगीत है वो किस अवसर पर गाया जाता है, यानी कब गाया जाता है और किसके द्वारा गाया जाता है, ये बात आपसे पूछी गई है। और ये प्रश्न आपका कला संस्कृति से है। कहां से इंपॉर्टेंट है? कला संस्कृति आपको पता है pashu parichar के एग्जाम में अलग से सिलेबस में है। तो इंडोनी लोकगीत आपका हो जाएगा महिलाओं के द्वारा। किसके द्वारा गाया जाता है? सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान रखना, महिलाओं के द्वारा। किसके अवसर पर गाया जाता है? कुएं से पानी ले जाते समय, लेने जाते समय कौन सा गीत गाया जाता है? अब देखो यहाँ से दो क्वेश्चन आपके क्लियर हो रहे हैं। एक तो आपको पूछ लिया जाए इंडोनी लोकगीत की कब गाया जाता है, तो आप क्या बताओगे? महिलाओं द्वारा कुएं से पानी लेने जाते समय गाया जाता है। अगर आपको पूछ लिया जाए राजस्थान में महिलाओं द्वारा कुएं से पानी लेने जाते समय कौन सा गीत गाया जाता है, तो आप क्या बताओगे? इंडोनी लोकगीत। यानी बिल्कुल बेसिक से आपको पढ़ना है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन क्या है, गाय की किस नस्ल के सींग अर्ध अर्धचंद्राकार होते हैं? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है भाई, इस पर आप स्टार लगा लो। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन आपका पार्ट बी से, पार्ट बी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। एक बात ध्यान रख लेना विद्यार्थियों, अगर आप है ना pashu parichar की तैयारी करना चाहते हो तो इस चैनल के साथ आप जरूर जुड़ जाना। प्रत्येक वीडियो आपको pashu parichar का मिलेगा, यानी पूर्ण रूप से आपका pashu parichar को समर्पित चैनल है। एकदम अच्छी लेवल की तैयारी करवाएंगे, एकदम अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेकर आएंगे। मतलब इस बार सिलेक्शन वाली तैयारी करेंगे, क्योंकि अभी भी हमारे पास छह महीने का समय है। और एक विद्यार्थी मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, अगर आप है ना क्लास को ज्यादा प्यार देते हो और चैनल के साथ यहाँ पे जुड़ जाते हो, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो, तो मैं आने वाले टाइम में आपकी जो टॉपिक वाइज क्लास है वो भी लगा दूंगा, ठीक है। टॉपिक वाइज क्लास है ना, जैसे आपकी राजस्थान जीके के जितने भी टॉपिक है उनकी टॉपिक वाइज क्लास लगानी है तो आप एक बार मुझे कमेंट में जरूर बता देना। उसके बाद देखो प्रश्न क्या है कि गाय की किस नस्ल के सींग अर्धचंद्राकार होते हैं। अर्धचंद्राकार किसके होते हैं? थार पारकर के होते हैं, साहिवाल के होते हैं, राठी के होते हैं या फिर गिर के होते हैं। ये बात आपको बतानी है। इसमें आपका कौन सा राइट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा भाई। यानी अर्धचंद्राकार आपके जो सींग है वो गिर के होते हैं। और गिर की आपको पता है, गिर गाय की जो नस्ल है उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई? उसकी उत्पत्ति हुई थी आपकी गुजरात से। ये क्वेश्चन हमने जस्ट दस मिनट पहले देखा था। कहाँ से हुई थी? गुजरात से हुई थी। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन क्या है, खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये बात आपसे पूछी गई है। खाटू श्याम जी का मंदिर, ये कल्चर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका अलग से टॉपिक लगता है ना कला संस्कृति में प्रमुख राजस्थान के मंदिर, वहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न में क्या पूछा है, खाटू श्याम जी का मंदिर कहां पर है? चूरू के अंदर है, सीकर के अंदर है, झुंझुनू के अंदर है, जयपुर के अंदर है। ये तीनों आपको पता है, चूरू, सीकर, झुंझुनू ये किसके भाग है भाई? ये शेखावाटी क्षेत्र के भाग है। ये किसके भाग है? शेखावाटी क्षेत्र के भाग है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब यहां से प्रश्न क्या पूछा है कि खाटू श्याम जी का मंदिर है ये कहां पर स्थित है? खाटू श्याम जी का मंदिर आपका हो जाएगा सीकर के अंदर, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। बी को लॉक कर दो, वेरी गुड। उसके बाद देखो अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की लंबाई कितनी है? ये प्रश्न आपसे पूछा गया है। अब देखो विद्यार्थियों मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ पे प्रश्न में क्या पूछा है, राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की लंबाई पूछी है। वैसे तो टोटल तो अरावली पर्वतमाला की लंबाई है वो आपकी सात सौ की समथिंग है, लेकिन हमें टोटल नहीं पूछी जाएगी। पेपर किसका हो रहा है? राजस्थान में pashu parichar का हो रहा है, तो राजस्थान की बात पूछी जाएगी, राजस्थान से बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा। इसलिए मैंने राजस्थान का ही क्वेश्चन डाला है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की लंबाई बतानी है कितनी। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी है। छह सौ बानवे किलोमीटर है, छह सौ बावन किलोमीटर है, पांच सौ पचास किलोमीटर है, पांच सौ किलोमीटर है। तो राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की लंबाई कितनी हो जाएगी आपकी? पांच सौ पचास किलोमीटर। ऑप्शन नंबर आप सी को लॉक कर देना। कितनी हो जाएगी भाई? पांच सौ पचास किलोमीटर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर आप सी को लॉक कर देना। वेरी गुड, सी को हमने लॉक कर दिया है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद अगला प्रश्न आपका क्या करे, शेरगढ़ वन्य जीव अभयारण्य किस जिले में स्थित है? ये जियो, ये आपका जियोग्राफी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना। शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य है ये किस जिले में स्थित है, ये बात आपसे पूछी गई है। जैसे सवाईमाधोपुर के अंदर है, बारां के अंदर है, बूंदी के अंदर है, करौली के अंदर है। देखो विद्यार्थियों, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, बी राइट हो जाएगा। शेरगढ़ आपका वन्य जीव अभयारण्य ये कहां पर है, ये बारां के अंदर है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। करौली, करौली से मुझे कुछ याद आया, अब मुझे कुछ याद आया, मेरे को बात पता है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, यानी मुझे जितना आएगा मैं आपको उतना बताने वाला हूं। करौली, करौली आपको पता है, अगर आपको पूछ लिया जाए राजस्थान के किस जिले को डांग की रानी के नाम से जाना जाता है, राजस्थान के किस जिले को डांग की रानी के नाम से जाना जाता है, तो आप क्या बताओगे, करौली को जाना जाता है। किसको जाना जाता है, करौली को जाना जाता है। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है भाई। ऑप्शन नंबर आप डी को लॉक कर लेना। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद देखो विद्यार्थियों, एक मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर आपको पूछ लिया जाए राजस्थान का हद्दी किसे कहा जाता है, अगर आपको पूछ लिया जाए राजस्थान का हद्दी किसे कहा जाता है, तो आप क्या बताओगे? इस बात का आप, इस बात का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन, एकदम इजी क्वेश्चन है, ये आपको आना चाहिए। राजस्थान का हद्दी किसे कहा जाता है, इस बात का कमेंट आपको करना है। ये क्वेश्चन क्या करें कि राजस्थान में ब्लू पोट्री वाला, ब्लू पोट्री कला का संबंध किस जिले से है? राजस्थान में ब्लू पोट्री कला है उसका संबंध किस जिले से है? बीकानेर से है, उदयपुर से है, जयपुर से है, प्रतापगढ़ से है। देखो विद्यार्थियों, सबसे पहले प्रतापगढ़ से संबंधित आपको पता है कौन सी कला है? थेवा कला है। प्रतापगढ़ से संबंधित कौन सी कला हो जाएगी? थेवा कला हो जाएगी, ये बात आपको ध्यान रखनी है। बीकानेर से संबंधित कौन सी है? उस्ता कला है, उस्ता कला है। उस्ता कला किसके लिए प्रसिद्ध है? ये बीकानेर में है, आपको पता है। उस्ता कला किसके लिए प्रसिद्ध है? ऊंट के लिए प्रसिद्ध है, ऊंट की खाल के लिए प्रसिद्ध है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और ब्लू पोट्री है, ब्लू पोट्री कला है, ये आपका इसका संबंध ये किस जिले से हो जाएगा या फिर ये किससे संबंधित है? ये आपकी जयपुर से संबंधित हो जाएगी। किससे संबंधित हो जाएगी भाई? अरे ये जयपुर से संबंधित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला प्रश्न आपका साइंस का आ गया है। देखो विद्यार्थी, मैंने आपको क्वेश्चन बोला था ना एक कि राजस्थान का हद्दी किसे कहा जाता है, तो आपको पता है राजस्थान का हद्दी किसे कहा जाता है? अजमेर को कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर आपको एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाए कि राजस्थान का हद्दी किसे कहा जाता है, तो आप क्या बताओगे? अजमेर को कहा जाता है। अभी क्वेश्चन देखो, मैंने बोला था ना, अरे साइंस, पशुपालन, राजस्थान जी के सबके क्वेश्चन डाले हैं, क्योंकि एग्जाम में सबके आएंगे तो हम भी सबके डालेंगे ना, बिल्कुल मिक्स क्वेश्चन डाले हैं। शरीर की सबसे बड़ी तथा सबसे लंबी अस्थि कौन सी है, ये आपको बात बतानी है, यानी सबसे लंबी और सबसे बड़ी अस्थि का नाम बताना है। फीमर है, स्टेपीज है, स्केपुला है, रेडियस है। स्टेपीज, स्टेपीज से मुझे कुछ याद आया तो मुझे कुछ याद आया तो मैं भी तो आपको बताऊंगा ना, बिल्कुल बताओगे गुरुजी। तो स्टेपीज आपको पता है क्या है? शरीर की सबसे छो-, छोटी अस्थि का नाम है, सबसे छोटी अस्थि या फिर सबसे छोटी हड्डी का नाम है स्टेपीज। लेकिन प्रश्न में क्या पूछा है? सबसे लंबी व सबसे बड़ी पूछी है, तो सबसे लंबी व सबसे बड़ी कौन सी हो जाएगी आपकी? फीमर हो जाएगी। सबसे लंबी व सबसे बड़ी गुरुजी आपकी कौन सी हो जाएगी? फीमर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर एक को लॉक कर दें क्या? बिल्कुल एक को लॉक कर दो। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद देखो विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या कर रहा है, थेवाकला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? अभी जस्ट क्वेश्चन मैंने आपको ये बताया था, ये क्वेश्चन मैंने जस्ट बताया था थेवाकला। थेवाकला आपको पता है कौन से जिले से संबंधित है? थेवाकला आपकी हो जाएगी प्रतापगढ़ से संबंधित। थेवाकला किससे संबंधित है भाई? अरे प्रतापगढ़ से संबंधित है गुरुजी, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। लेकिन थेवाकला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है, ये क्वेश्चन आपको पता है आपका एग्जाम कर्मचारी चयन बोर्ड करवाएगा, और कर्मचारी चयन बोर्ड ने ये क्वेश्चन शायद एक दो एग्जाम में पहले ही रिसेंटली पूछ लिया। जैसे शायद अगर हम वनरक्षक की बात करें, सीटी एग्जाम की बात करें, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लगभग एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो थेवाकला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? प्रसिद्ध परिवार आपका हो जाएगा सोनी परिवार, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। यानी सोनी परिवार है ये आपका क्या हो जाएगा, थेवाकला के लिए प्रसिद्ध परिवार हो जाएगा। देखो विद्यार्थी, मैं जितने भी क्वेश्चन करवाता हूँ ना, जो आपके कर्मचारी चयन बोर्ड के पेपर में आए हुए हैं वही करवाता हूँ, यानी ओल्ड पेपर में आपके जो कर्मचारी चयन बोर्ड के प्रश्न पूछे गए हैं राजस्थान जीके के, वही मैं आपको करवाता हूँ, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे pashu parichar का एग्जाम भी कर्मचारी चयन बोर्ड करवाएगा। तो ओल्ड पेपरों से हमें कुछ बेनिफिट मिल सकता है भाई, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं और हमें यह भी पता चल सकता है कि कर्मचारी चयन बोर्ड प्रश्न कहाँ से पूछता है। इससे क्या हो सके, हमारी तैयारी है वो, वो भी एकदम अच्छी हो सके। हमें पता चल जाता है कि क्वेश्चन यहाँ से मान लो प्रजामंडल टॉपिक है तो प्रजामंडल में मान लो यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो हमें खुद को पता चल जाता है फिर। इसलिए हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा ओल्ड पेपरों को सोल्व करना है। उसके बाद देखो नमदा का उत्पादन कहाँ पर होता है, ये बात आपसे पूछी गई है। टोंक केंद्र, बूंदी केंद्र, जयपुर केंद्र, अजमेर केंद्र, ये भी एक इंपॉर्टेंट है। नमदा, नमदा का उत्पादन कहाँ पर होता है, या फिर आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि नमदे कहाँ के प्रसिद्ध है। तो नमदा का उत्पादन कहाँ पर होता है, या फिर नमदे आपके कहाँ के प्रसिद्ध हो जाएंगे, टोंक के हो जाएंगे। नमदा का संबंधित आपका जिला कौन सा हो जाएगा, टोंक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा, वेरी गुड। और चौरासी खंभों की छतरी आपकी बूंदी केंद्र है, ये मैंने आपको बता दिया है। अजमेर आपको पता है राजस्थान का हद्दी के नाम से जाना जाता है, और ब्लू पोट्री का संबंध जयपुर से है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, बेली कृष्ण रुक्मणी री किसके द्वारा लिखी गई। ये देख लो आपका कल्चर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, बेली कृष्ण रुक्मणी री किसके द्वारा लिखी गई, कान्हड़दे के द्वारा, कर्णीदान के द्वारा, सदाशिव के द्वारा, पृथ्वीराज राठौड़ के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका। तो बेली कृष्ण रुक्मिणी री है ये किसके द्वारा लिखी गई, पृथ्वीराज राठौड़ के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन क्या है, हाँ एक अगर आपको पूछ लिया जाए पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की, पृथ्वीराज रासो नामक आपका जो जिसमें पृथ्वीराज के जीवन का वर्णन दिया गया था उसकी रचना किसके द्वारा की गई, ये प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो इसमें आपका हो जाएगा चंद्रबरदाई। अभी देखो क्वेश्चन क्या है, घंटियों का शहर राजस्थान के किस शहर को कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है भाई, देख लो। घंटियों का शहर राजस्थान के किस शहर को कहा जाता है, झालरापाटन को, ब्यावर को, खानपुर को, चंद्रावती को। तो घंटियों का शहर किसे कहा जाता है ये बात आपको बतानी है। इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, यानी घंटियों का शहर किसे कहा जाता है, झालरापाटन को कहा जाता है। झालरापाटन कहां पर है भाई, झालावाड़ के अंदर है।
झालावाड़ के अंदर। और झालावाड़ से मुझे कुछ याद आया, झालावाड़ के अंदर क्या होता है? पशु मेला लगता है। कौन सा पशु मेला लगता है? चंद्रभागा, चंद्रभागा पशु मेला अगर आपको पूछ लिया जाए कहां पर लगता है तो आप क्या बताओगे? झालरापाटन झालावाड़ के अंदर लगता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। pashu parichar पार्ट में बी में भी आपके पशु मेले टॉपिक है, वहां से भी इंपॉर्टेंट है और राजस्थान जीके से भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन क्या है कि राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है गुरुजी, आप pashu parichar की तैयारी करते हो तो ये क्वेश्चन तो आपका आना चाहिए ना। क्वेश्चन क्या कर रहा है, राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? जयपुर को, जोधपुर को, भीलवाड़ा को, कोटा को। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। राजस्थान का मैनचेस्टर आपको पता है किसे कहा जाता है? अरे भीलवाड़ा को कहा जाता है। राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? भीलवाड़ा को कहा जाता है। और भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अहमदाबाद को कहा जाता है, अहमदाबाद। ठीक है, और उत्तरी भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? कानपुर को कहा जाता है। और दक्षिणी भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? कोयम्बटूर को कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। लेकिन हमें भारत और उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत से कोई मतलब नहीं है, हमें तो राजस्थान का मैनचेस्टर पता होना चाहिए। अगर वो तीन आपको याद नहीं है ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन किंतु परंतु बट राजस्थान का मैनचेस्टर आपको पता होना चाहिए किसे कहा जाता है? भीलवाड़ा को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन क्या है कि चूंप नामक आभूषण का संबंध है। ये बताओ भाई, चूंप नामक, चूंप आपको पता है जो आभूषण है वो कहां से संबंधित है, यानी शरीर के कौन से अंग से संबंधित है? दांत से है, कमर से है, अंगुली से है या फिर कान से? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना। चूंप नामक आभूषण का संबंध है तो चूंप का आपका हो जाएगा दांत से। ठीक है, दांत से। जो स्टूडेंट है ना ग्रामीण क्षेत्र से है ना, उनको पता है चूंप क्या होती है। चूंप होती है जो दांतों के अंदर फिट की जाती है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। जो बूढ़े लोग हैं वो पैर, वो क्या करते हैं, दांतों के अंदर उन्होंने पहले टाइम में फिट करवाई थी। तो चूंप का संबंध आपका किससे हो जाएगा? दांतों से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि रखड़ी और टोटी क्या है? देख लो भाई, क्वेश्चन बोला था ना, एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट और एकदम अच्छी लेवल की क्लास है। क्वेश्चन क्या करें, रखड़ी और टोटी क्या है? स्वदेशी जूते हैं, सांपों के प्रकार है, महिलाओं के गहने हैं, पुरुषों के वस्त्र है। रखड़ी, रखड़ी और टोटी क्या हो जाएंगे? रखड़ी और टोटी आपकी महिलाओं के गहने हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। अब आप बोलोगे कि सर जी हमें ये बताओ, रखड़ी और टोटी ये महिलाओं के गहने तो है, लेकिन कहां पर पहने जाते हैं, महिलाओं के कौन से अंग पर, शरीर के किस अंग पर पहनी जाती हैं? तो देखो रखड़ी है ये महिलाएं सिर पर पहनती है भाई। रखड़ी कौन सा आभूषण हो जाएगा आपका? सिर का हो जाएगा, सिर पर पहनती है। और टोटी आपका कहां का हो जाएगा? टोटी आपका हाथ का हो जाएगा, हाथ पर पहनती है महिलाएं। ठीक है, रखड़ी सिर पर और टोटी हाथ पर। अगला क्वेश्चन देखो, अगला है कि निम्न में से तोरण का संबंध किससे है? तोरण, अरे तोरण, तोरण का संबंध नहीं जानते हो क्या? जन्म, शिक्षा, विवाह, मृत्यु। तोरण का संबंध किससे हो जाएगा? विवाह से हो जाएगा, विवाह से हो जाएगा। किससे हो जाएगा? विवाह से हो जाएगा। तोरण आपको पता है यहाँ पे लड़के के द्वारा अपने ससुराल में से संबंधित है, विवाह से संबंधित होता है और वो तोरण होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद अगला प्रश्न देखो क्या करें, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी? ये आपका हिस्ट्री से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया। अरे बोला था ना हिस्ट्री, ज्योग्राफी, कल्चर सब के क्वेश्चन डाले हैं। तो डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना बताओ भी कब की गई? देखो विद्यार्थियों चार ऑप्शन दे रखे हैं, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ छियालीस।
तो यहाँ पे एक की जगह आप क्या कर लो, उन्नीस सौ तियालीस कर लो। चलो यहाँ पे छियालीस रहने दो, यहाँ पे आप तियालीस कर लो। चलो अभी पहले आप मुझे ये बताओ, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो आप क्या बताओगे, भोगीलाल पांडे के द्वारा। भोगीलाल, वागड़ के गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? अरे वागड़ के गांधी के नाम से भोगीलाल पांड्या प्रसिद्ध है। और भोगीलाल पांड्या ने क्या की थी? डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना, यानी डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? भोगीलाल पांड्या ने। और वागड़ के गांधी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? भोगीलाल पांड्या। दो प्रश्न यहाँ से याद हो रहे हैं ना, भोगीलाल पांड्या आपको पता है वागड़ के गांधी के नाम से प्रसिद्ध है और उन्होंने डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना की थी। अब प्रश्न में मैं क्या पूछा है कि डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी उन्नीस सौ चौवालीस के अंदर हुई। डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौवालीस के अंदर, यानी बी को लॉक कर दे क्या? वेरी गुड गुरुजी, बी को लॉक कर दो। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद प्रश्न क्या करे, कांगड़, कांगड़ा नहीं ये कांगड़ नाम है भाई, इस पर आप करेक्शन कर लो। एक सेकेंड मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको, जैसे ये देख लो, हाँ अभी देखो क्वेश्चन को, अभी आपका क्वेश्चन यहाँ पे सही है। प्रश्न में क्या पूछा कि कांगड़ कांड किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान गठित हुआ था? जयपुर प्रजामंडल, बीकानेर प्रजामंडल, कोटा प्रजामंडल या फिर झालावाड़ प्रजामंडल। तो कांगड़ कांड आपका हुआ था बीकानेर प्रजामंडल के दौरान। किस प्रजामंडल के आंदोलन के दौरान गठित हुआ था? बीकानेर के दौरान। और एक दूधवा खारा घटना, ये भी किसके दौरान हुई थी? दूधवा, दूधवा खारा, यह घटना भी किसके दौरान हुई थी? यह भी बीकानेर के दौरान हुई थी। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद क्वेश्चन क्या है, मानगढ़ धाम, मानगढ़ धाम जो राजस्थान का लास्ट क्वेश्चन है ना, हाँ ये लास्ट क्वेश्चन है। मानगढ़ धाम जो राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध है, कहां पर स्थित है? अब देखो ये क्वेश्चन को बड़ा बनाया गया है घुमा के। क्वेश्चन तो आपको इतना याद रखना है कि मानगढ़ धाम कहां पर है। मानगढ़ धाम आपका कहां पर है? बांसवाड़ा केंद्र है। मानगढ़ धाम आपका कहां पर है? बांसवाड़ा केंद्र है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अभी प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है कि मानगढ़ धाम है, ठीक है, ये आपका राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध है। अब आपको ये पूछ लिया जाए कि राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध कौन सा धाम है या फिर कौन सा क्षेत्र है, तो आप क्या बताओगे? मानगढ़ धाम है। और मानगढ़ धाम कहां पर है? बांसवाड़ा केंद्र। अगर आपको पूछ लिया जाए भानगढ़, मानगढ़ तो कहां पर है? बांसवाड़ा केंद्र। भानगढ़ पूछ लिया जाए तो भानगढ़ आपका कहां पर है? भानगढ़ आपका है अलवर केंद्र। भानगढ़ कहां पर है? आपका अलवर केंद्र। ये बात आपको ध्यान रखनी है, दोनों में कंफ्यूज है आपको बिल्कुल से भी नहीं होना है। भानगढ़ तो है अलवर केंद्र और मानगढ़ आपका बांसवाड़ा केंद्र। यहाँ तक आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको करवाई। अभी विद्यार्थी मेरी बात ध्यान से सुनो, क्लास कैसी लगी? मैंने क्लास स्टार्ट की उस टाइम बोला था ना, आप अंत में जरूर कमेंट करके बताओगे कि आपको क्लास कैसी लगी। आशा उम्मीद करता हूं कि आपको क्लास एकदम शानदार लगी है, कमेंट करके आप जरूर बताना। और देखो विद्यार्थियों, इस क्लास की जो पीडीएफ है ना, अब यहाँ पर आपने क्लास देख ली, इसको आप एक बार रिवीजन कर लेना, जिससे आपको ये प्रश्न ये सारे के सारे याद हो जाए। तो पीडीएफ आपको कहाँ पे मिलेगी? पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे मिलेगी। व्हाट्सअप चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप की मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूँ, उसको एक बार आप जरूर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ नोट्स वगैरह सब चीजें मिल जाएगी, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और विद्यार्थियों देखो, अगर आपने ना अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके ना, तो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसको दबा दीजिए। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, pashu parichar के इंपॉर्टेंट क्लास, पशुपालन, राजस्थान जी के साइंस में सब चीज़ों की क्लास मिलेगी। और अगर आपको है ना pashu parichar की तैयारी करनी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा मैं आपको। अगर आपको जीरो लेवल से तैयारी करनी है ना तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस चैनल पर आपको बिल्कुल जीरो लेवल से तैयारी करवाई जाएगी।
मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक आप चैनल के साथ बने रहना। और विद्यार्थी देखो व्हाट्सएप ग्रुप है उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट्स वगैरह सब चीज़ें प्रोवाइड करवा दूंगा। एक आपकी जो साइंस की बुक है वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे काफ़ी सारे विद्यार्थी के कमेंट आ रही थी कि सर जी साइंस में क्या पढ़ी, तो साइंस में देखो कक्षा छः से लेकर दस तक की एनसीईआरटी की बुक है वो पढ़ लेना, वहाँ से जितने भी आपके क्वेश्चन आएंगे वो उस बुक से ही आ जाएंगे लगभग। आपको वो बुक पढ़ लेनी है, वो ग्रुप में आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करवा दूंगा, आप ज्वाइन कर लेना। और चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर देना, pashu parichar की तैयारी करते हो ना चैनल के साथ जुड़ जाना, क्योंकि ये pashu parichar से समर्पित चैनल है, तो यहाँ पे एकदम आपको अच्छी तैयारी करवाई जाएगी बिल्कुल बेसिक से। आज की इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और आशा करता हूँ कि आप सभी को क्लास एकदम अच्छी लगी है और आप सभी एकदम अच्छे होंगे। बने रहिए चैनल के साथ, like and subscribe, study alert एक बार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हमारी सभी क्लासों का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। धन्यवाद।